प्रधान मंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज़ दिये एक साथ अर्विन केजरीवाल मनीज सिसोधिया संजय सिंग सतिंदर जैन बड़ी बड़ी पार्टियों के अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाएं पार्टी खतम हो जाती है आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज़ दिये उन्होंने सोचा कि पार्टी खतम हो जाएगी लेकिन ये पार्टी नहीं है ये एक सोच है जितना ये खतम करना चाते है उतना ये बढ़ती जाती है ये क्रश करना चाते है प्रधान मंत्री जी आम आदमी पार्टी को जो लोग मोदी जी से मिलने जाते हैं वो कई लोग हमें भी जानते हैं वो बाहर आके हमें बताते हैं कि आपके बारे में सबसे पहले मोदी जी से जो भी मिलने जाता है सबसे पहले वो केजरी वाल की और आम आदमी पार्टी की 10 से 15 मिनट बात करते हैं उनको कहते हैं कि आने वाले समय के अंदर आम आदमी पार्टी ही देश को भविश्य देने वाली है वो खुद भी मानते हैं इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आम आदमी पार्टी को बढ़ने से रोका जाए इनको कुचल दिया जाए ये ताना शाही है अगर उनको लगता है कि आम आदमी पार्टी आने वाले समय में बीजेपी को चैलेंज देने वाली है आप अच्छे काम करो आप देश को भविश्य दो आज आपकी सरकार एक अंदर के अंदर आप देश के लिए काम करोगे आम आदमी पार्टी को कोई पूछेगा ही नहीं लेकिन आप कुछ काम नहीं करो और आम आदमी पार्टी को कुचल दो ये जनतंत्र नहीं है ये इस देश की जनता पसंद नहीं करो इन्होंने आम आद्मी पार्टी को गुचलने में कोई कसर नी चोड़ी छोटे से लोग है हम लोग छोटी सी पार्टी है 75 साल के अंदर इस कदर किसी पार्टी को और कि उसके नेताओं को प्रतारित नहीं किया गया जिस तरह से प्रधान मंत्री मोधी जी ने आम आदमी पार्टी को प्रताडित करने की कोशिश किया मेरे को इन्होंने जेल भेज दिया प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं मैं भरष्टाचार से लड़ रहा हूँ देश के सबसे बड़े चोर उचक्के और डक्यातो को इन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया जिन लोगों को दस दिन पहले मोदी जी कहते थे सतर हजार करोड का इसने घोटाला कर दिया थोड़े दिन के बाद उसी आदमी को अपनी पार्टी में शामिल करके किसी को डिफ्टी सीम बना देते हैं और उनके सारे E.D. और C.B.I. के मामले खतम कर देते हैं और कहते हैं मैं भरष्टाचार से लड़ रहा हूँ मैं मोदी जी को कहना चाता हूँ भरष्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है तो केजरी वाल से सीखो प्रधान मंत्री जी भरष्टाचार के खिलाफ लड़ाई केजरी वाल ने लड़ी है 2015 में जब धिली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक और्डियो मेरे पास किसी ने वाक्सटप कर दिया उस और्डियो में मेरा मंत्री किसी दुकान वाले से पांच लाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था विपक्ष को नहीं पता था आप लोगों को याद होगा मैंने अपने खुद मंत्री को CBI के हवाले कर दिया जेल भेज दिया था अपने मंत्री को ये होती है भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई पंजाब के अंदर मेरा एक मंत्री मेरा एक मंत्री भ्रष्टाचार में मेरे को पता चलाई प्रश्टाचार के खिलाफ लड़ रहा हूं तो आप प्रश्टाचार के खिलाफ नहीं लड़ रहे हैं परधान मंत्री जी आप देश वासियों को बेखुफ मत समझो देश बच्चे बच्चे के जुबान के उपर हो रहा है कि सारे चोर चकों को अपनी पार्टी में शामिल करके और एड़ी और सीबिया के सारे केस उनके रफाद अफा कर देते केजरी वाल को क्यों गिरफ़तार किया केजरी वाल को गिरफ़तार करके उन्होंने एक मैसेज दिया है सारे देश को कि अगर मैं केजरीवाल को गिरफतार कर सकता हूँ तो किसी को भी गिरफतार कर सकता हूँ किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुमको गिरफतार कर सकता हूँ एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किवा हुआ प्रधान मंत्री जीने बहुत ही खतरना देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूं समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है वन नेशन वन लीडर देश के सारे नेताओं को खतम करना चाते हैं मोदी जी और इसको दोस्तर करके उपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेता हैं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेता हैं उनको सब को निपता देंगे उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे उनको सबको निफटाते जाएंगे विपक्ष के अंदर आज इन्होंने मनीज सिसोदिया को जेल बेज दिया संजय सिंग को जेल बेज दिया सतंदर जैन को जेल बेज दिया केजरिवाल को जेल बेज दिया हिमन सुरेन को जेल बेज दिया मम्ता दीदी के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया स्टेलिन के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया केरला के सीम के पीछे पड़े है अगर ये चुनाव पीछ जीत गए मेर से लिखवा लो एफिडेविट के उपर थोड़े जिनके बाद ममता दीदी जेल में होगी तेजस्वी यादव जेल में होगा स्टेलिन साथ जेल के अंदर होगे पिनरई विजियन जेल के अंदर होगे उद्धव ठाकरे जेल के अंदर होगे जितने ही विपक्ष के नेता हैं सारे जेल के अंदर होंगे अगर ये चुनाफ जीत का इन्होंने बीजेटी का एक ने तनी छोड़ा अड़वानी जी की राजनीती खतम कर दी इन्होंने मुरली मनोर जोशी की राजनीती खतम कर दी सुमित्रा महाजन की शिवराज सिंग चोहान जिसने मज़्य परदेश का चुनाफ जीत के दिया इन लोगों ने शिवराज सिंग चोहन ने उसको मुख्य मंतरी ने बनाया उसकी राजनीती खतम कर दी वसंद्रा राजे की राजनीती खतम कर दी इन्होंने खट्टर साथ की राजनीती खतम कर दी, डॉक्टर रमल सिंग की राजनीती खतम कर दी, अब अगला किसका नंबर है? योगी आदित्यनाथ अगर ये चुनाथ जीत गए, मेरे से लिखवालब दो महीने के अंदर उत्तर परदेश का मुख्य मंत्री बदल लेंगे ये लोग योगी आदित्यनाथ की राजनीती खतम करेंगे, उनको भी निप्टा देंगे ये लोग यही तानाशाही है दोस्तों वन नेशन, वन लीडर ये चाहते हैं, एक ही तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा, एक ही तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा हमारा देश बहुत महान है चार हजार पांच हजार साल पुराना हमारा देश है इसके पहले पिछले चार हजार साल में कई मौके आए जब इस देश के उपर ताना शाहों ने कबजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन ताना शाहों का तख्ता उखाड़ के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के ओपर गब्जा करने की कोशिश की इस देश की जनता ने उसका तख्ता उखाड़ के फेक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जनतंतर खतम करना चाता है आज एक ताना शाह इस देश से लोग शाही खतम करना चाता है मैं पूरे तन्मन धंसे लड़ रहा हूं संगर्श कर रहा हूं उस ताना शाह के खिलाब 140 करोड लोगों का साथ चाता हूँ मैं मेरे अकेने के करने से नहीं होगा 140 आज मैं आप लोगों से भीक मांगने के लिए आया हूँ 140 करोड लोगों से 140 करोड लोगों से भीक मांगने के लिए आऊ मेरे देश को बचा लो